क्या आपको पता है कि आपके घर में पहुंचने वाली बिजली बनती कहां पर है? घर में बिजली और पानी कहां से आ रहा है, अगर ये पता हो तो आप उसकी पूरी प्रक्रिया में भी रुचि लेंगे, जैसा कि स्पेन के एक द्वीप पर हो रहा है।
Si quieres lo pongo así.
ये चूल्हा बिजली से चलता है और इसके लिए बिजली घर के पास ही बनाई जाती है, वो भी टिकाऊ तरीके से।
Antes no sé de dónde venía la electricidad, no sé por dónde lo cogía, pero ahora para mí es como más natural.
पहले मुझे सच में नहीं पता था कि हमारी बिजली कहाँ से आती है। प्लग में से बिजली आती है, बस इतना ही पता था।
Es como si en casa tuviéramos como una luz natural porque sabemos que proviene de un sitio donde hay, está elaborado por unas olas y es, una, es limpio y yo para mí es como más ecológico, más limpio, más natural y eso me gusta más.
लेकिन अब मुझे ये वाकई ज़्यादा प्राकृतिक, ज़्यादा टिकाऊ लगता है। क्योंकि अब हमें पता है कि हमारी खाड़ी के पानी में से बिजली बन रही है। ये ज़्यादा साफ है, प्राकृतिक है और मुझे ये पसंद है।
स्पेन में एक छोटी सी जगह है मुत्रिकू। यहाँ एक पावर प्लांट लगाया गया है। दरअसल ये बांध यहाँ पहले से ही था और ऊंची लहरों से तट को बचाने का काम करता था। फिर एक बिजली ऑपरेटर को ख्याल आया कि क्यों न इन लहरों का फायदा उठाया जाए।
Pues aprovechando la construcción de este dique, se instaló una planta de energía que aprovechaba las olas para producir electricidad.
हमने यहाँ ये किया है कि पहले से बने एक बांध का इस्तेमाल बिजली बनाने के लिए कर लिया है। इस तरह से ऊंची लहरों की ऊर्जा को हम बिजली में तब्दील कर देते हैं।
और ये बहुत बड़े स्तर पर नहीं किया जा रहा है। बांध के अंदर महज 16 टरबाइनें लगाई गई हैं। इनसे इतनी बिजली बन जाती है कि आसपास के 16 घरों का काम चल जाए। हर टरबाइन के नीचे एक विंड चैम्बर बनाया गया है। लहरें हवा को ऊपर की ओर धकेलती हैं और इस तरह से टरबाइन चलने लगती है। जब पानी वापस जाता है तब भी ऐसा ही होता है। बिजली बनाने के लिए यहाँ कोई अलग से बांध नहीं बनाना पड़ा। इसे पहले मुख्य तौर पर मछुआरों के लिए बनाया गया था।
Tal como está ahora con el dique, estos días, bueno, estos años atrás que ha hecho la ciclogénesis, eh, la ciclogénesis esta, pues el Motrico no ha pasado nada por el dique ese.
हमारे पोर्ट को बांध की सख्त ज़रूरत थी। अब हम समुद्र की लहरों से सुरक्षित हैं। अगर बांध नहीं होता तो हम यहाँ कश्तियों के लिए लंगर नहीं लगा सकते थे।
Si no hubiese ese dique, se romperían los pantalanes. Bueno, de hecho, sin ese dique no harían los pantalanes.
मुत्रिकू के लोग खुश हैं, निवेशक भले ही ना हों। ये पावर प्लांट अभी टेस्टिंग फेज में है। उम्मीद है कि इसके फायदों को समझा जाएगा और आगे भी इसमें निवेश जारी रहेगा।